जय हिंद साथियों, देखते हैं Reasoning analogy का प्रश्न दिया हमें। छः का जो संबंध एक सौ नौ के साथ में है, दस का जो पाँच सौ एक के साथ में है, वही प्रश्नवाचक चिन्ह और दो सौ सत्तावन के बीच में लॉजिक लगने वाला है। तो सबसे पहले आपको सोल्व करना है, उसका जो सॉल्यूशन देखना है। हम छः से एक सौ नौ पर कैसे पहुंच सकते हैं? छः से हमें जाना एक सौ नौ पर, किसी संख्या से गुणा करें या फिर स्क्वायर करें। तो हम लॉजिक लगाते हैं, अगर छः में किसी का गुणा करेंगे तो एक सौ नौ, उसके बाद में यहाँ पर लॉजिक लगेगा नहीं। तो अगर हम छः का स्क्वायर कर देते हैं तो छः का स्क्वायर कितना हुआ हमारा, छत्तीस हो जाएगा। यहाँ है एक सौ नौ, तो इस छत्तीस में किसी संख्या से गुणा करें तो छत्तीस में अगर हम तीन से गुणा करते हैं तो हमें कितना मिलेगा, एक सौ आठ मिलेगा। लेकिन यहाँ पर दिया एक सौ नौ, अब इस एक सौ आठ में एक जोड़ देंगे तो कितना मिलेगा हमें, एक सौ नौ मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे सेम लॉजिक लगाते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, दस का स्क्वायर करेंगे, दस का स्क्वायर हो जाएगा सौ, और इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर जैसे पाँच सौ एक चाहिए हमें, तो अब इसमें किस संख्या को गुणा करें, यहाँ हमने तीन से किया था तो यहाँ किस संख्या से गुणा करेंगे। तो दोस्तों लॉजिक ये है कि यहाँ छः है तो इसकी आधे से गुणा किया गया है यहाँ पर तीन से, यहाँ दस है तो दस के आधे से गुणा करेंगे यानी पाँच से, तो सौ पंजे कितना हो जाएगा पाँच सौ, और यहाँ प्लस एक किया था तो यहाँ भी प्लस एक कर देंगे तो मिलेगा कितना, पाँच सौ एक मिलेगा। ठीक है, अब सेम लॉजिक यहाँ पर आएंगे, यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कोई नंबर होगा उसका स्क्वायर करेंगे, फिर उसके आधे का उसमें गुणा करेंगे, प्लस वन करेंगे तो हमें दो सौ सत्तावन मिलना चाहिए। तो ठीक है, हम यहाँ पे लेंगे आठ, ठीक है, ऑप्शन ए लेते हैं। आठ का स्क्वायर करेंगे तो कितना मिलेगा, चौंसठ मिलेगा। अब इसमें किससे गुणा करना है हमें, इस संख्या यानी आठ के आधे से यानी चार से गुणा करेंगे, कितना मिलेगा, चौंसठ का चार में गुणा करेंगे तो दो सौ छप्पन। अब सब में प्लस वन किया था तो यहाँ भी प्लस वन कर देंगे तो कितना मिलेगा हमें, दो सौ सत्तावन। दो सौ सत्तावन यानी कि यहाँ पर हमें मिल रहा है। तो हमने कौन सा नंबर रखा प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर, आठ, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ही हमारा राइट आंसर हो जाएगा।